सब्सक्राइब करें हमारे YouTube channel Sadhna gold को और पाएं वीडियोस सबसे पहले। बेल आइकन दबाना ना भूलें।
क्या एक क्षण में कोई साधु किसी की चिंता को नष्ट कर सकता है? हाँ, कर सकता है। परंतु पहले व्याकरण के द्वारा हम साधु शब्द का अर्थ समझें कि साधु किसे कहते हैं। व्याकरण में साध शब्द से उण प्रत्यय होकर साधु शब्द व्युत्पन्न होता है, जिसका अर्थ है साधनोति सर्वाणि इंद्रियाणि यह सह साधु। जिसने अपनी इंद्रियों को साध लिया है वही है साधु। तो जिसने अपनी इंद्रियों को साध लिया है, ऐसे साधु का संग एक क्षण में चिंता को नष्ट कर सकता है। लेकिन जिनकी इंद्रियां नहीं सधी हैं, जो आचरणहीन हैं, लेकिन फिर भी साधु का भेष धारण कर लिया है, ऐसे लोगों के साथ पूरा जीवन ही क्यों ना बिता दो, परंतु फिर भी तुम्हारी चिंता नष्ट नहीं हो सकती है। आज नारद मुनि उस स्त्री से बोले कि हे देवी, तुम कौन हो और तुम्हारी गोद में ये दो पुरुष सो रहे हैं, ये कौन है? तब वह स्त्री बोली, अहं भक्तिरिति ख्याता इमौ मे तनयौ मतौ ज्ञान वैराग्य नामानौ कालयोगेन जर्जरौ।
उस स्त्री ने कहा, हे नारद, अहम भक्ति ऋतिख्याता, मेरा नाम भक्ति है, और इमौ में तनयौ मतौ, और ये दोनों मेरे पुत्र हैं। ज्ञान वैराग्य नामानौ, ज्ञान और वैराग्य इनका नाम है। परंतु काल योगे न जर्जरौ, हे नारद, कलयुग के कारण मेरे ये दोनों पुत्र बूढ़े हो गए हैं। हे नारद, पहले तो मैं भी बूढ़ी थी, लेकिन मैं जब से इस श्री धाम वृंदावन में आई हूं तब से जवान हो गई हूं। नारद मुनि ने कहा, हे भक्ति माता, ये वृंदावन धन्य है जहां भक्ति नृत्य करती है। धन्यम वृंदावनं तेन भक्ति नृत्यति यत्र च। धन्य है यह वृंदावन। तब तो नारद मुनि ज्ञान वैराग्य को जगाने के लिए उनके कानों में वेद वेदांत और गीता का पाठ सुनाने लगे, परंतु फिर भी ज्ञान वैराग्य जग नहीं रहे हैं। क्यों? क्योंकि वृंदावन में ज्ञान वैराग्य ठीक नहीं हो सकते हैं। क्यों नहीं हो सकते हैं? क्योंकि वृंदावन में तो भक्ति की कीमत है, ज्ञान वैराग्य की नहीं। इस वृंदावन में बड़े बड़े ज्ञानी और वैरागी आए, परंतु यहाँ की गोपियों की चरण की रज में खो गए, आज तक मिले नहीं। अगर किसी को ज्ञान सीखना है तो वो जनकपुर जाएं, क्योंकि जनकपुर की भूमि ज्ञान भूमि है। अगर किसी को धर्म सीखना है तो वो अयोध्या जाएं, क्योंकि अयोध्या धर्म भूमि है। अगर किसी को योग सीखना है तो वो द्वारका जाएं, क्योंकि द्वारका योग भूमि है। लेकिन अगर किसी को प्रेम सीखना है तो वो मेरे वृंदावन में आए, क्योंकि वृंदावन प्रेम भूमि है।